सिख्शकों की बहाली का रास्ता साफ हो क्या है? पत्ना हाई कोट ने बहाली का रास्ता साफ कर दिया है National Blind Federation की याक्षिका पर सुनवाई हुई दिव्यांग उम्मीद्वारों के आवेधन के लिए वक्त मांगा क्या है राजिस सरकार ने 15 दिनों की महुलत मांगी है और इसके बाद मेरिट लेस्ट जो है वो जानी कर लिया जाएगा उसी के आधार पर सिक्षिकों की बहाली होगी बहाली के लिए पिश्टिस्तार प्रक्रियाश शुरू ही थी चार पतीशन आरक्षन देने के मामले पर बहाली रुकी थी जिसका अब रास्ता साफ होता वा दिखाए दे रहा है और इस ख़र पर दिक जानकारी के साथ हमारी से होगी रजनीश मासा जोग चुके हैं देखे जिस वक्त का इंतजार था वो कहीं न कहीं आ चुका है और ये बड़ी गाहत की ख़बर जिसे विवाद इस तरह से कलही शिष्चा मंद्री नेजटे से बादशीत में ये अनुमार ज़ना था था कि अगले 15 दिनों में जो बहारी है उसका दाफ्ता साफ हो जाएगा और शिष्चा विवाद पूरी सरकार लगातार पत्ना हाई कोर्स अनुमार करने में जो भी हुई थी और निशित वुप से अगले 15 दिनों के खीतर जो दिज्ञान को मिद्वार है उनसे आवेदन लिया जाएग सरकार नहीं ये महलत ही मांगी थी जानी अब जो दिज्ञान को मिद्वार है उनको 4% आरक्षन मिलेगा और जिसको लेकर याशिका विडायर की गई थी और उसके साथ साथ जो 94,000 जो 24,000 पहाली को लेकर जो जो जेकैंसी लिख लेकी लिख लेकी ती दोनों की बहाली का राफ्ता साथ हो गया है जो दीज़ी की बजाते तो निशिक रूप से रहास पास और लाखों अजर की जो इंताजार में चे उनका इंताजार खत्म होने वाला है अगले 15 जिनों में जो जिज्ञान को मिद्वार है वो आवेड़न देंगे उसके पास जो मैजिक लिस्ट है राज सरकार जाई करेगी जाई करेग की जाई करेगी जाई करेगी।